पत्थर लगा हुँ है मैं यह दूरो दूर से फूल महसूस हो रहे यह पत्थर लगा के उनको ऐसा प्रेंट की हुआ है दूर से यह दूर में तेबल बने हुए है बहुत ही फैंसी टाइप के जैड़े चोटे पारक में भी कि चोटा कि चोटा जिम मिलेगा यह वी देखें य और आज बारश हो रही है, रेमी डे है और हम मुझूद हैं दो रोड के दरमयान छोटे से पारिक में जो यहां के मशूर फलाफल अर्फा के बिल्किल करीब है, देखें रोड के दरमयान जो खाली जगा थी इसको कितना खूम सुरत मुना दिया गया है, उपर से बारश हो रह होती है आपको दौा करनी चाहिए बारश अबर रहमत होती है लाच की रहमत बश्री है, और सुना है कि जब बारश हो रही होती है तो आपकी दौा कबूल होती है, हम यहां पर कर रहे हैं सैर, साथ-साथ दौा भी करते हैं अबारिक अल्दाइबू कोनुन वाले मारिक और आले मैधिन कि माभरिक नदीन को बारिक आला अनले महमदिन को माँ अल्दान की जल्लाब कोुछ हुआ हाँ, तुमा हर दुर की प्लद को सांद परमा अल्लाहो उक्षर बारश स्टार्ट होगी दुबारा से आए आए बारश आ रहा है यह अलहां दिल्ला यह यह देखें रोड के दिरम्यान यह फिले खाली जगा हुआ तिसी देखें अब इसके अंदर कितना खूब सूर्ट पार्क बना के इसको डेकुरेट किया और बारश के बार तो यह और भी जादा खूब सुर्ट हो जाते हैं पार्क बना के लिए यह देखें यह देखें इसको कितना खूब सूर्ट डेकुरेट किया है उपर से बारश गिर रही है बादल बहुत ज्यादा आ गया है माशाळा कि इसको कितना जबर्दस किया हुआ है कि इसी कि उपर पत्थर लगा हुआ है मैं यह दूरो दूर से फूल महसूस हो रहे हैं यह पत्थर लगा के उनको ऐसा प्रेंट की हुआ है दूर से यह फूल महसूस होते हैं यह देखें पत्थर लगा लगा के इसको पहाड़ी की शेकल दी वही है चोटी सी पहाड़ी बना दी है यह भी और यह दो रोर के दरम्यान में यह देखें इस तरह भी पोदे लगे हुए है और यहां पर भी एक चोटा सा ओपन जिम बना हुए है यह देखें है यह यह जी ओपन जिम एक्सरसाइज के लिए यह जिम है दो लोगों के लिए यह भी और वह सामने भी चोटे से चोटे पारक में भी चोटा सा चोटा जिम मिलेगा यह भी देखें यह सैकल बने हुए है इस सैट पर भी यह देखें यह भी घास की किसम है दूर से बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लगता है यह साथ फूल है और बारश के बार का खूबसूरत मौसम है पहले वहां पर एक आप शायर थी उसको खत्म कर दे गया है और यह सारी जगा खाली थी अब माशाला कितना इसको जबर्दस डेक्राइट किया यह देखें यह भी सारे पूल लगे हुए इस सेट पर भी रोड है उस सेट पर भी रोड है यह दो रोड के दरम्यान में है दो तकरीबन असर की एजान का वक्त करीब है माहे रमजान का बाबरकत महीना है और अल्व गाला की रहमत का नजूल दे जा रही है हलकी हलकी बारश हो रही है माशाला मौसम वगरा खराब हो तो इसके अंदर भी जा सकते हैं यह देखें अंदर बे नहुए है अंदर जाने के जगा है यह पानी गिर रहा यहां पर इस जगा पर पहले यहां पर एक आप शारती जो हम बाद देखें वैसे यहां पर चोटी सी आप शारती इसके साथ ही यहां का मशूर फुलाफल अर्फा है यहां से बहुत मशूर समूली मिलती है वह खाने के लिए आते थे लोग और अब उस आपशार को खत्म करके यह चोटा सा पारक बना दिया है यहां यहां जी मौसम खुराब है आप इसके अंदर भी आ सकते हैं यह देखें अभी यहां पर काम जा रही है यहां पर कोई और इंसलाम भी कर रहे हैं टेबल वगएरा लगेंगे अगर मौसम खुराब हो तो आप यहां पर आ सकते हैं अभी जैसे बाहर बारश हो रही है आप यहां पर आते हैं आके साथ ही ये फास फूर्ड की दिकाने हैं इस सैड पर और मशूर फुराफल अर्फा है और साथ में असीर की दिकाने है जूस की और और भी फास फूर्ड की दिकाने है वहां से लेकर भी आप यहां पर बैठके का सकते हैं इसके अंदर भी आ सकते हैं और बाहर भी लोगों का राश इसलिए नहीं है यहां पर क्योंकर माहे रमजान है अफ्तारी के बाद लोग रात के वक्त यहां पर आएंगे यह इसकी ओपन च्छत जो बहुत ही खूबसूरत है यह देखें इस सेट पे भी यह सारे टेबल बने हुए है बहुत ही फैंसी टाइब के यह देखें यह टेबल है इधर आप बैठ भी सकते हैं और यह डेकॉरेशन भी है यह भी सारे फूल रगे हुए है और बारश भी टोले से ज्यादा तेज होगी है माशाला मैं उनवीद मनीर इस वक्तम मजूद हैं बुरेदा लकसीम साथी अरेबिया में बहुत ही खूबसूरत मौसम है पूबसूरत मौसम की बारश के दुराना आपके साथ वीडियो शेयर किया इंशालला मिलेंगे अगली वीडियो में अपना आप बहुत जादा श्यादत येगा अल्ला हाफिज